आपकी डिमांड पर एक क्वेश्चन और कराने जा रहा हूं, एक क्वेश्चन का Ledger और बनाने जा रहा हूं। अब बेटे जिस क्वेश्चन का हम Ledger बनाने जा रहे हैं वो क्लास थ्री में हमने उसकी जर्नल एंट्री बनाई थी। पहला क्वेश्चन था जिसकी हमने जर्नल एंट्री बनाई थी क्लास थ्री में, हम उसी क्वेश्चन के Ledger और ट्रायल बनाने जा रहे हैं। मैं फटाफट इन एंट्रीज को लिख देता हूं ताकि फिर हम फटाफट Ledger और ट्रायल बना लें। तो ये क्वेश्चन था in the books of Anant and company, आपने कुछ ट्रांजैक्शन को जनरलाइज किया था और पहली ट्रांजैक्शन थी business started with cash. Business started with cash, तो एंट्री करी थी cash account debit to capital account fifteen thousand. Narration नहीं लिख रहे हैं, ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, आप अपना रजिस्टर खोल लें। परचेज गुड्स फ्रॉम राम अवतार, ये एंट्री थी थर्ड जून की और ये एंट्री है फोर्थ जून की। परचेज किया है राम अवतार से तो एंट्री करी होगी purchase account debit to Ram Avtar, कितने से? फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज से। फिर तक गुड्स सोल्ड टू राम ग्यारह जून को, तो राम को बेचा था तो राम डेबिट हो गया था और सेल करी थी हमने credit, Ram debit to sales, कितना भाई? ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड। इसके बाद रिसीव्ड कैश फ्रॉम राम, तेरह जून को राम से कैश मिला, भाई कैश मिला तो कैश को डेबिट कर दिया होगा और राम गिवर है तो राम को कर दिया होगा क्रेडिट, कैश आया इसलिए डेबिट। कितना मिला कैश राम से? ये कैश मिला था राम से फोर हंड्रेड। पंद्रह जून को, पंद्रह जून को क्या करा इन्होंने? परचेज गुड्स फॉर कैश, तो एंट्री करेंगे हम purchase account debit to cash account, कितना? ये भी फोर हंड्रेड है। इसके बाद sold goods to Hari seventeen June, Hari को बेचा, Hari debit to sale, Hari को क्यों डेबिट करा? हरी रिसीवर है, सेल क्यों क्रेडिट किया? Goods are going out. इसके बाद नाइनटीन्थ जून को पेड टू राम अवतार, राम अवतार को पेमेंट किया है तो राम अवतार डेबिट टू कैश, Ram Avtar debit to cash, कितना पे किया राम अवतार को? 2000। Received cash from Hari 20 जून को, cash account debit to Hari कितना? 1000। Bought furniture from Ram 25 June, furniture account debit to Ram, कितने का फर्नीचर खरीदा? 800 का। 27 जून को रेंट पे किया, रेंट पे करेंगे तो एंट्री होगी rent account debit to cash account, rent खर्चा है डेबिट हो गया 280। थर्टीएथ जून को सैलरी पे करी है तो सैलरी हमारा खर्चा है, salaries account debit to cash कितना? 500। तो देखिए बच्चों जी, ये हमारी थी जनरल एंट्री, ये हम पहले क्वेश्चन कर चुके थे, मैंने इसलिए फटाफट नोट कर दी। अब हम आज क्या काम करने जा रहे हैं, हम इसी से बनाएंगे Ledger और ट्रायल। चलिए, cash account debit to capital, कौन कौन सा अकाउंट इन्वॉल्व है यहाँ? एक तो कैश अकाउंट है, तो एक तो हम कैश अकाउंट खोल देते हैं। अब आपको कॉलम तो पता ही है, डेट का, पर्टिकुलर का, JF amount, date particular JF amount, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, आप हमेशा लेकिन कॉलम बनाकर ही करेंगे। चलिए मैं भी बना ही देता हूं। Date particular JF amount, date particular JF और अमाउंट। इसके बाद अगला अकाउंट है capital account, date particular JF amount, date particular JF amount. Cash में क्या लिखेंगे? Cash account debit to capital, cash debit है 3 जून को, अगर कैश एंट्री में डेबिट है तो अकाउंट में भी डेबिट होगा, तो कैश डेबिट है तो कैश के डेबिट में लिखा, लेकिन लिखेंगे रेफरेंस किसका? अपोजिट अकाउंट का, टू कैपिटल अकाउंट कितना? 15,000। और कैपिटल क्रेडिट है तो 3 जून को यहां क्या आएगा कैपिटल में? By cash account 15,000। 4 जून को परचेज किया राम अवतार से, तो दो अकाउंट खुल गए, एक तो परचेज का अकाउंट जैसे जैसे एंट्री चलते रहेंगी वैसे वैसे देखते रहो, कोई भी नया अकाउंट है तो उसको खोल लो। पहले सारे अकाउंट खोल कर रखने की जरूरत नहीं है। और राम अवतार का अकाउंट भी खोल दिया है अब हमने। राम अवतार से परचेज किया है, ठीक है जी, तो purchase account debit to Ram Avtar, तो परचेज में आ जाएगा टू राम अवतार पंद्रह सौ रुपये। और राम अवतार क्रेडिट है तो राम अवतार के क्रेडिट में क्या आएगा, बाई परचेज अकाउंट पंद्रह सौ। राम डेबिट टू सेल्स, तो एक अकाउंट खोल देते हैं हम राम का, और एक खोल देते हैं साथ के साथ सेल का अकाउंट भी। ये खोल दिया हमने सेल अकाउंट। देखिए Ram debit to sales, Ram debit है तो राम के डेबिट में लिखेंगे, जो अकाउंट डेबिट है उसके डेबिट में, राम डेबिट है तो राम के डेबिट में क्या लिखेंगे, टू सेल अकाउंट, कितना बारह सौ। और सेल क्रेडिट है तो जो अकाउंट क्रेडिट है उसके क्रेडिट साइड में लिखेंगे, लेकिन रेफरेंस डालेंगे अपोजिट अकाउंट का, बाई राम ट्वेल्व हंड्रेड। समझ आ रहा है सबको? नहीं? चलिए मैं एक बार फिर से रिकैप कर देता हूं। पहली entry cash account debit to capital, cash debit था तो कैश के डेबिट में लिखा, लेकिन रेफरेंस डालेंगे अपोजिट अकाउंट का। कैश के डेबिट में क्या है, टू कैपिटल, डेबिट में टू का प्रयोग करते हैं, क्रेडिट में बाय का। कैपिटल क्रेडिट है तो कैपिटल के क्रेडिट साइड में लिखा, क्या लिखा है, बाई कैश, डेबिट में टू लिख रहा हूं, क्रेडिट में बाय लिख रहा हूं। अगली एंट्री देखिए, purchase account debit to Ram Avtar, purchase debit है तो परचेज के डेबिट में क्या लिखा, टू राम अवतार, और राम अवतार क्रेडिट है तो राम अवतार के क्रेडिट साइड में लिखा है बाई परचेज। फिर next entry Ram debit to sales, Ram account debit था तो राम को डेबिट करा बारह सौ रुपये से, रेफरेंस लिखा अपोजिट अकाउंट का टू सेल, सेल क्रेडिट है तो सेल को हमने क्रेडिट किया, रेफरेंस लिखा हमने अपोजिट अकाउंट का बाई राम। अब आगे चलते हैं, cash account debit to Ram. देखिए कैश का भी मेरे पास अकाउंट है, राम भी मेरे पास अकाउंट है, तो मुझे कोई नया अकाउंट खोलने की फिलहाल जरूरत नहीं पड़ रही। कैश यहाँ डेबिट है तेरह जून को, तो भाई अकाउंट में भी डेबिट करो, लेकिन रेफरेंस किसका डालेंगे, अपोजिट अकाउंट का, टू राम, कितना फोर हंड्रेड। राम क्रेडिट है तो राम के क्रेडिट में आएगा, राम के क्रेडिट में क्या आएगा, बाई कैश कितना? 400। Next entry, purchase debit to cash. अब परचेज भी मेरे पास ऑलरेडी है और कैश भी मेरे पास है। परचेज डेबिट है तो परचेज के डेबिट में कहाँ गया परचेज? ये रहा परचेज। परचेज के डेबिट में लिखेंगे टू कैश, कितना? 400। और कैश अकाउंट क्रेडिट है तो कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में क्या आएगा? By purchase account 400। Hari debit to sales. अब सेल तो है लेकिन हरी नहीं है, चलिए हरी का अकाउंट खोलते हैं। अब मैंने कोई कॉलम नहीं बनाए, कॉलम आप अच्छी तरह जानते हैं, ठीक है। अब अपने आप प्रॉपर सारे कॉलम खींच के करेंगे। हरी डेबिट टू सेल्स, तो हरी डेबिट है 17 जून को, हरी के डेबिट में क्या आएगा? टू सेल अकाउंट, कितना? 2000। और सेल क्रेडिट है तो सेल के क्रेडिट में आएगा बाई हरी, सेल के क्रेडिट में आ गया by Hari 2000। Ram Avtar debit to cash, Ram Avtar debit है तो राम अवतार के डेबिट में क्या आएगा? 19 जून को to cash account 2000। Cash credit है तो कैश के क्रेडिट में क्या आएगा 19 जून को? By Ram Avtar 2000। Cash debit to Hari, cash debit है तो कैश के डेबिट में क्या लिखूं? टू हरी 1000। और हरी क्रेडिट है तो हरी के क्रेडिट में लिखेंगे by cash account 1000। Furniture debit to Ram, तो फर्नीचर का अकाउंट खोलना पड़ेगा, राम का अकाउंट तो मेरे पास है ऑलरेडी, तो फर्नीचर डेबिट है तो फर्नीचर के डेबिट में क्या लिखेंगे हम 25 जून को? टू राम 800। और राम में क्या आएगा?
By furniture account 800। Rent debit to cash, rent debit है तो रेंट के डेबिट में आएगा टू कैश, रेंट के डेबिट में आएगा टू कैश 280, और कैश क्रेडिट है तो कैश के क्रेडिट में आएगा by rent account 280। Salaries debit to cash, तो सैलरीज का अकाउंट खोल दो, सैलरीज अकाउंट, सैलरीज के डेबिट में आएगा 30 जून को टू कैश 500, और कैश क्रेडिट है तो कैश के क्रेडिट में आएगा बाई सैलरीज 500। तो बेटे ये होगी जर्नल की Ledger में पोस्टिंग। journal entries को जब Ledger में रिकॉर्ड किया जाता है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं पोस्टिंग करना। तो बेटे अब हम इन accounts को क्लोज करेंगे, इनके बैलेंस निकालेंगे और उन बैलेंसेस की एक लिस्ट बनाएंगे जिसको हम बोलते हैं trial balance. ओके, चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को। ये आ गया 16,400 डेबिट का टोटल। तो डेबिट का था हमारा 16,400 और डेबिट में से क्रेडिट का घटा दीजिए क्योंकि डेबिट ज्यादा तो बाकी बचा कुचा बैलेंस आ जाएगा। 16,400 माइनस 2400 और ये हो गया 780, 13,220, 13,220 ये बैलेंस बचा इसका 16,400। अब ये कैपिटल का बैलेंस 15,000, तो इधर भी 15,000 लिख देते हैं। और 30 जून को to balance carried down 15,000। Purchase 1500 और 400 1900, तो थर्टी जून को बाई बैलेंस कैरिड डाउन एक हजार नौ सौ। राम अवतार दो हजार में से पंद्रह सौ लेस करो, ये आ गया हमारा थर्टी जून को कितना, पाँच सौ। राम का अगर देखें बेटे दोनों तरफ का टैली हो रहा है, इधर भी ट्वेल्व हंड्रेड है और इधर भी ट्वेल्व हंड्रेड, कोई बैलेंस बचा ही नहीं। सेल किया था बारह सौ रुपये, कुछ कैश मिल गया, कुछ फर्नीचर ले लिया, इससे बात बराबर हो गई। और इसका देखिए बेटे सेल का thirty two hundred, thirty two hundred, तीस June to balance carried down thirty two hundred. Hari का अकाउंट दो हजार और यहां भी दो हजार, thirty June by balance carried down दो हजार डेबिट था, एक हजार क्रेडिट, तो कितना बचा, दो में से एक गया तो एक हजार बच गया। फर्नीचर थर्टी जून को बाई बैलेंस कैरिड डाउन आठ सौ। रेंट थर्टी जून को बाई बैलेंस कैरिड डाउन दो सौ अस्सी। सैलरीज थर्टी जून को by balance carried down five hundred. Journal और ये Ledger. अब हम क्या बनाएंगे, Trial balance. यहां आ जाना चाहिए, यही बना देते हैं trial balance. Trial balance, trial balance list होती है किसकी, वेरियस Ledger अकाउंट के बैलेंसेस की। इससे हम बुक्स ऑफ अकाउंट की मैथमेटिकल एरर्स का पता लगा लेते हैं। अगर हमारा ट्रायल मिल गया है तो इसका मतलब हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट में कोई मैथमेटिकल एरर नहीं है। क्लियर? हम मैथमेटिकली एक्यूरेसी चेक कर सकते हैं Trial balance से। तो देखिए जी आगे हम ट्रायल पर पहले देखिए कैश का balance thirteen thousand two twenty, debit side greater है, क्रेडिट साइड स्मॉलर है, so it is debit balance. अगर डेबिट बड़ा है क्रेडिट छोटा है तो ऑब्वियस सी बात है डेबिट ही बचेगा। तो ये आ गया हमारा कैश अकाउंट, कितना, thirteen thousand two hundred and twenty. Capital का फिफ्टीन थाउजेंड क्रेडिट था और डेबिट में कुछ था नहीं, तो बैलेंस कैसा आएगा बेटा, क्रेडिट बैलेंस।
Capital account 15,000 credit. इसके बाद परचेज का देखिए, टोटल 1900 डेबिट था, क्रेडिट में कुछ था नहीं तो खाली बैलेंस लिखना पड़ा हमें यहाँ। तो देखिए बेटे ये आ गया परचेज का 1900 डेबिट। राम अवतार का बैलेंस बच रहा था, देखिए 2000 डेबिट था, 1500 क्रेडिट था, तो बैलेंस आया 500। राम अवतार का बैलेंस है 500। राम का तो बैलेंस बचा ही नहीं था, जब बैलेंस ही नहीं है तो यहाँ कुछ भी नहीं लिखेंगे हम। अब लिखिए सेल, सेल का है 3200 रुपीज क्रेडिट। हरी का देखिए, हरी का है 1000 रुपये डेबिट, 2000 डेबिट था, 1000 क्रेडिट था, तो क्या बचा हरी का? 1000 रुपये डेबिट। फर्नीचर 800 रुपये डेबिट, क्योंकि डेबिट साइड बड़ी थी, क्रेडिट साइड छोटी थी। रेंट 280 डेबिट और सैलरीज, सैलरीज हमारे 500 रुपये डेबिट, 18,200, तो इधर का भी 18,200 आना चाहिए। 13,220 प्लस 1900 प्लस 500 प्लस 1000 प्लस 800 प्लस 280 और प्लस 500, ये आ गया 18,200। तो ये बन गया हमारा Trial Balance. ये Journal थी, ये Ledger और ये trial. Recording, classifying and summarising. जब हम Journal में एंट्रीज करते हैं तो ये प्रोसेस है रिकॉर्डिंग की। जब हम Ledger बनाते हैं तो इसमें हम क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। और जब ट्रायल बनाते हैं तो ये क्या होता है, समराइज करना। ठीक है जी, मैं उम्मीद करता हूं कि अब आपको और अच्छे से समझ में आ गया होगा Ledger. ठीक है बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको video पसंद आई होगी, और अगर आपको video पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी वेबसाइट, एंड्रॉयड ऐप और आईओएस ऐप के लिंक गिवन हैं, जहां पर हमारे कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल हैं बीकॉम के लिए, एमकॉम के लिए, बीबीए के लिए, एमबीए के लिए, 11th 12th के लिए, जिसके अंदर हमने फुल सिलेबस को कवर किया है। आप वहां जाकर के अपने मनपसंद कोर्स परचेज कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।